Welcome back to our channel. आज हम पढ़ेंगे interest on partners capital. चलिए देखते हैं। Interest on capital is allotted to compensate a partner for contributing capital to the firm. मतलब कि interest on partners capital जो है वो कंपनसेट करता है किसको, जो कैपिटल फर्म में कंट्रीब्यूट किया है किसी पार्टनर ने। ठीक है, एडिशनल कैपिटल क्या होता है? Additional capital, if additional capital is introduced during the year, interest is allotted on it from the date additional capital is introduced till the end of accounting year. मतलब कि अगर किसी पार्टनर ने एडिशनल कैपिटल फर्म में लगाया है, फर्म को अगर रिक्वायरमेंट है तो तो जिस डेट से उसने एडिशनल कैपिटल लगाया है उस डेट से लेकर के कहां तक, अकाउंटिंग ईयर के एंड तक। ठीक है, जैसे कि मान लेते हैं कि एक अप्रैल से दो हज़ार बाईस से लेकर के तीस जून दो हज़ार बाईस तक, ठीक है, उसका कैपिटल है पांच लाख रुपए और उसने एक जुलाई को दो हज़ार बाईस को छह लाख रुपए और इंट्रोड्यूस किया, तो उसको कितना ब्याज मिलेगा? एक जुलाई से लेकर के इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस तक का इसका मिलेगा और ये मिलेगा आपको यहां तक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है विड्रॉल कैपिटल। मतलब if capital is withdrawn by the partner during the year and interest is allotted on capital, interest is not allotted on the amount withdrawn from the date of withdrawal of capital till the end of the accounting year. यानी जब पार्टनर कैपिटल विड्रॉल कर लेगा तो उस पे उसको इंटरेस्ट उस डेट से नहीं लगेगा जिस डेट से उसने विड्रॉल नहीं किया है, यानी जहां से उसने विड्रॉल किया है वहां से उसको लगेगा उतने दिन तक। कब तक? जब तक अकाउंटिंग ईयर का है, यानी जितना उसने यूज किया है उस कैपिटल को विड्रॉल करके उतने पीरियड का लगेगा। तो देखते हैं हम एक क्वेश्चन के माध्यम से। Alok, a partner cap, had capital five lakh rupees as on first April two thousand twenty-one. He introduced additional capital two lakh on first October two thousand twenty-one and withdrawal one lakh on first January two thousand twenty-one. Interest on capital is allotted ten percent per annum. Interest on capital will be calculated as follow. देखते हैं कि अगर अलग अलग टाइम पे कैपिटल इंट्रोड्यूस किया गया है और अगर उसका विड्रॉल किया गया है तो किस तरह से हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। Interest on five lakh five lakh rupees ten percent पे सिक्स मंथ्स के लिए। कैसे? फर्स्ट अप्रैल को उसने क्या किया, कैपिटल जो है उसकी एक अप्रैल को पांच लाख रुपए थी और ही इंट्रोड्यूस, उसने एडिशनल कैपिटल कब इंट्रोड्यूस किया है, फर्स्ट अक्टूबर को, यानी एक अप्रैल से लेकर के एक अप्रैल से लेकर के तीस सितंबर तक उसकी कैपिटल कितनी है, पांच लाख रुपए। ठीक है, तो पांच लाख रुपए का होता है सिक्स मंथ्स का twenty five thousand rupees interest. Okay, उसके बाद क्या कह रहा है, and additional capital two lakh on first October two thousand twenty one, यानी एक अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को उसने एडिशनल कैपिटल दिया है कितना, दो लाख रुपए। तो interest on seven lakh means एक अक्टूबर से लेकर के इकतीस दिसंबर के बीच में कितना पैसा रहा है, पांच लाख रुपए, और प्लस टू लाख रुपए उसने एडिशनल दिया है, तो कितना, थ्री मंथ, थ्री मंथ का होता है seventeen thousand five hundred. Okay, अब क्या कहते हैं, and withdrawal one lakh on first January two thousand twenty one, यानी जब से वो पैसा विड्रॉ करेगा उससे उसको अकाउंटिंग एंड तक का इंटरेस्ट देना पड़ेगा फर्म को। तो कब निकाला उसने पैसा, एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस को, बाईस को। Interest on capital is ten percent. Okay, तो इंटरेस्ट ऑन सिक्स लाख यानी सेवन लाख तक तो इसका यहाँ पे था, five lakh plus two lakh equal to seven lakh, withdrawal कितना किया, minus one lakh, six lakh उसका जो है रहा। तो उसने विड्रॉल कब किया है, जनवरी से। तो हम यहाँ पे एक जनवरी से लेकर के इकतीस मार्च तक का निकालते हैं बैलेंस कितने पे, छह लाख पे। ठीक है जी, तो छह लाख का कितना है interest, ten percent, three month का होता है फिफ्टीन थाउजेंड, तो टोटल इंटरेस्ट हो गया twenty five, seventeen, fifteen and fifteen thousand equal to fifty seven thousand five hundred. तो इस तरह से हमने देखा कि interest on capital को किस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं। तो पता करते हैं कि interest on capital जो निकालेंगे, तो अगर आपको क्लोजिंग बैलेंस दिया हुआ है और ओपनिंग बैलेंस नहीं है तो किस तरह से डिटरमाइन करेंगे, क्योंकि ओपनिंग बैलेंस पे आपको इंटरेस्ट देना है। ठीक है, तो देखते हैं डिटरमाइनिंग ओपनिंग कैपिटल, किस तरह से हम ओपनिंग कैपिटल को पता करते हैं। Interest on capital for the year is allotted on opening capital, यानी interest on capital जो होता है वो ओपनिंग कैपिटल पे हम लोग देते हैं। ठीक है, in case opening capital is not given and is to be determined to calculate interest on capital. अगर आपको नहीं दिया है ओपनिंग कैपिटल तो किस तरह से आप ओपनिंग कैपिटल फाइंड आउट करेंगे। इसमें दो सिचुएशन बनता है, एक बनता है when capital is fixed, जब आपका कैपिटल फिक्स्ड हो, और दूसरा केस बनता है when capital are fluctuating, जब आपकी कैपिटल फ्लक्चुएटिंग होता है। ठीक है, तो देखते हैं फिक्स कैपिटल में हम किस तरह से ओपनिंग कैपिटल को डिटरमाइन करते हैं। Particular amount capital at the end of year. ठीक है, इसको एक तरीके से समझते हैं। आप लोगों ने पहले जो बैलेंस शीट पढ़ा होगा उसमें जो कैपिटल अकाउंट है वो हम पहले फाइंड आउट करते हैं, वो किस तरह से करते हैं। वहां पर हम क्या करते हैं, एक यहाँ पे रफ बना लेते हैं। पहले क्या लिखते थे, ओपनिंग कैपिटल, ठीक है, उसमें क्या करते हैं, एड प्रॉफिट, एड एडिशन, ठीक है, लेस विड्रॉल, less loss, तो आपका क्या निकल जाता है, क्लोजिंग कैपिटल। आपको करना कुछ नहीं है, सब इसको अपोजिट करना है, ठीक है। आप देखिए ओपनिंग से क्लोजिंग की तरफ जा रहे हैं तो आपको क्लोजिंग से ओपनिंग की तरफ जाना है। उस केस में क्या करना है आपको, ये जो प्रॉफिट है प्लस के जगह माइनस करना है, एडिशनल capital प्लस की जगह माइनस करना है, विड्रॉल को माइनस की जगह प्लस करना है और लॉस माइनस की जगह प्लस करना है। अब देखते हैं हम किस तरह से इसको करते हैं। Capital at the end of year, देखिए क्लोजिंग वाला हमने यहाँ पर ले लिया, क्या कहता है, add withdrawal of the capital, जो कैपिटल आपने विड्रॉल किया है उसको ऐड करना है, इन दोनों का निकल जाएगा। नेक्स्ट क्या करना है, less less additional capital introduce during the year, यानी जो कैपिटल आपने एडिशनल इंट्रोड्यूस किया है उसको आपको क्या करना है, यहाँ पे लेस करना है, ठीक है जी। दूसरा capital in the beginning of the year, आपका ये निकल जाएगा, ठीक है। तो हमने एक देख लिया किस तरह से हम जैसे नॉर्मली पढ़ते हैं पुराने में बैलेंस शीट में, ओपनिंग कैपिटल ले लेते हैं, उसमें प्रॉफिट ऐड होता है, एडिशनल कैपिटल ऐड होता है और उसके बाद विड्रॉल कर देते हैं माइनस, और लॉस अगर है तो माइनस करते हैं। तो यहाँ पे आपको रिवर्स जाना है, प्रॉफिट को माइनस मतलब जो प्लस है उसको माइनस और जो माइनस है उसको प्लस कर देना है, तो आपका निकल जाएगा। ये तो केस है फिक्स। अब आते हैं कि अगर कैपिटल फ्लक्चुएटिंग है तो फ्लक्चुएटिंग कैपिटल के केस में क्या करते हैं, देखिए when capital is fluctuating, इधर क्या कर देंगे, capital at the end of year, जो क्लोजिंग है मतलब एंड ऑफ ईयर में आ रहा है, उसके बाद इन आइटमों को ऐड करेंगे और इनको लेस करेंगे। किस किस को ऐड करेंगे, ड्राइंग अगेंस्ट कैपिटल, जो आपने ड्राइंग किया है, उसके बाद ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट, ठीक है, ड्राइंग अगेंस्ट प्रॉफिट जो आपने प्रॉफिट के अगेंस्ट जो ड्राइंग किया है, interest on drawing जो आपने ड्राइंग पे इंटरेस्ट दिया है वो, ओके। अब आता है add share of loss for the year, जो लॉस है वो आप यहाँ पे ऐड कर देंगे, इन चीजों को आप ऐड करेंगे, ठीक है जी। उसके बाद आप लेस करेंगे किनको, additional capital introduce, partner salary, partner commission, interest on capital, share of profit for the year, और फाइनली आप इसको कैपिटल निकाल लेंगे बिगिनिंग, और इसी पे आपको interest on capital देना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में।